नमस्ते दोस्तों, तो आज जो है ना इतना रश वाला डे था कि मैं बता नहीं सकती। और ये जो है ना संडे का दिन था और यहाँ पर जो है आज मुझे दो केक बनाने थे और छोटे-छोटे <laughs> नहीं बनाने थे, दोनों जो है दो-दो किलो के बनाने थे और टू टीयर में बनाने थे। और ये देखिए मैं कौन सा केक बोर्ड ले रही हूँ। ये जो चॉकलेट केक के लिए तो सही था ये केक बोर्ड, लेकिन जो दूसरा केक मैंने बनाया था ना उसके लिए मुझे लगा कि थोड़ा सा ये छोटा हो गया है। लेकिन जैसे जैसे आप केक बोर्ड का साइज़ बढ़ाएंगे वैसे वैसे आपका प्राइस भी जो है ना इंक्रीज़ होते जाता है। मीन्स केक बोर्ड का काफ़ी ज़्यादा प्राइस हो जाता है। तो ये देखिए मैं आपको वीडियो जो है ना थोड़ा सा शॉर्ट करके दिखाऊंगी, आपको डेकोरेशन दिखाऊंगी ताकि जो है आपको एक आइडिया हो सके कि किस तरीके से मैं अपने काम को हैंडल करती हूँ और आप भी इस तरीके से बड़े से बड़ा ऑर्डर एक दिन में कंप्लीट कर सकते हैं बिना किसी के हेल्प के। तो अभी जो है मैंने जो है इस केक को एक दिन पहले ही दोनों स्पॉन्ज को बेक करके रख दिया था और उसके बाद जो है नेक्स्ट डे मैं सुबह उठी और मैं ये नहीं कहूँगी कि मैंने सुबह उठते इसमें काम में लग गई थी, क्योंकि देखिए मैं सुबह अगर काम में लग जाती तो एक्चुअली क्या होता है ना, वीडियो जब भी बनानी होती है तो उसके लिए थोड़ा सा आपको आसपास थोड़ा सा क्लीन करना पड़ता है, टाइम चाहिए इसके लिए, और मुझे घर के भी काम करने होते हैं। तो क्या होता है कि मैं जो है सारे ये कर लूँ वो कर लूँ करते करते मैंने इसे शायद बारह बजे शुरू किया था दोनों काम में, दोनों को केक, दोनों केक को आइसिंग करने में, मैं सच बता रही हूँ। और मुझे शाम को छः बजे तक देना था और एक केक जो है सात बजे तक देना था। तो सोचिए मैंने कितने कम समय में, लेकिन हाँ इसमें जो टॉपर्स लगे हैं ना, जैसे एक केक का तो मैंने एक दिन पहले ही बना लिया था, पूरा तो नहीं बनाया था हाँ, लेकिन थोड़ा बहुत बना लिया था जो टफ वाला था, और एक केक का मैंने उसी दिन बनाया। जैसे क्रम कोट करके मैंने पहले दोनों केक को रख लिया और उसके बाद जो है मैंने जो भी टॉपर्स बनाने थे उसका काम मैंने शुरू कर दिया। तो इस तरीके से ही कीजिएगा जब भी आपको ऐसे ऑर्डर्स आते हैं तो पहले तो स्पॉन्ज बेक करना है, फिर उसके बाद जो है आपको उसकी क्रम कोटिंग करनी है। क्रम कोटिंग करके उसे चिल्ड होने के लिए रख दीजिए। क्रम कोटिंग अगर, अगर आपकी बढ़िया से हो गई ना तीन चार घंटे की, उसके बाद आइसिंग करके आप फाइनल आइसिंग करके फ्रिज में आप एक डेढ़ घंटे के लिए भी छोड़ देंगे ना तो इतना भी इनफ होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर लीजिए। और यहाँ पर जो है मैंने एक केक बेक किया है आठ इंच के केक टिन में, और दूसरा जो छोटा वाला जो बेक किया है मैंने छः इंच के केक टिन में बेक किया है। तो नीचे जो है मैं यहाँ पर बना लूँगी लगभग एक किलो के लगभग हाँ एक किलो से थोड़ा ज़्यादा ही बनाऊँगी, लगभग सवा किलो के लगभग। और ऊपर वाला जो केक है हमारा तीन पाव के लगभग बन के रेडी होगा। अगर आपके पास ओटीजी ओवन है और आप एक साथ बेक कर रहे हैं ना तो सारा बैटर जो है टोटल यहाँ पर हमें प्रीमिक्स लेना है 720 ग्राम और उस 720 ग्राम को आपको जो है दोनों केक टिन में इक्वली डिवाइड कर दीजिए। ये बहुत ही अच्छा तरीका है। आपका जो केक का स्पॉन्ज है ना लेयर इक्वल होगी, आइसिंग के बाद भी साइज़ दोनों के इक्वल होगी तो बहुत ही सुंदर जो है आपको केक मिल जाएगा। और ये देखिए, ये जो है मेरा दूसरा केक है, ये बनेगा वैनिला फ्लेवर में। इसकी डेकोरेशन अलग होगी और दोनों ही कस्टमाइज केक थे। और मेरी जो हालत हुई थी उस दिन बनाते हुए मैं बता नहीं सकती हूँ। तो देखिए मेरे पास आ, मैंने क्या लॉजिक लगाया, मैं तो एक एक करके केक बेक करती हूँ और मैं रात के साढ़े बारह एक बजे तक मैंने चारों केक जो है बेक किए, मीन्स बारी बारी से बारी बारी से। तो मेरी जो वाट लगी तो <laughs> क्या ही बताऊँ मैं। और अगर आपके पास ऐसा कुछ है कि एक साथ तीन चार केक बेक कर सकते हैं तो आप वो तरीका अपनाइएगा। तो मैंने क्या किया था, पहले रखा मैंने वैनिला स्पॉन्ज बड़ा वाला, ठीक है। फिर उसके बाद जैसे ही उसे मैंने बेक करके निकाला, तुरंत मैंने रख दिया एक छोटा वाला चॉकलेट केक, ठीक है। मैंने मीन्स लगातार जो है मैं इस पे बेक करती रही, बारी बारी से बारी बारी से। और ऐसा मैंने ट्रिक लगाया कि आपको जो है दोनों मैंने सेम ही केक टिन में बेक किया है। जैसे जितना प्रीमिक्स मैंने लिया है चॉकलेट के लिए, उतना ही प्रीमिक्स मैंने इस केक के लिए भी लिया था। और जैसे मैंने एक केक बड़े वाले में बेक किया, फिर वो जैसे ही निकाला मैंने छोटे वाले में बेक किया, फिर उसके बाद जो है वो छोटा वाला ठंडा हो गया, बड़ा वाला ठंडा हुआ, तब तक मैंने फिर से बड़े वाले बैटर केक टिन में बैटर डाल दिया। तो ऐसे बारी बारी से मैंने किया और ये दो ही टिन में मेरे चारों केक बेक हो गए। नीचे मैंने बटर पेपर लगाया था ताकि फ्लेवर जो है इधर का उधर ना हो जाए। तो इस तरीके से आपको काम करना है, आपको गैस को ठंडा नहीं होने देना है, गैस नहीं, आपका जो ओटीजी है उसको ठंडा नहीं होने देना है, जो मेरा घरेलू ओटीजी है। और मैं बता नहीं सकती कि मतलब मैं इसको शूट नहीं कर पाई, बहुत ज़्यादा हड़बड़ी थी। मैंने कई बार आप लोग को दिखाया है फुल डिटेल में, तो आपको शायद अच्छे से समझ में अभी तक आ गया होगा। और ये वनीला फ्लेवर का केक है। एज़ यूजुअल जब भी मैं बनी वनीला फ्लेवर का केक बनाती हूँ तो मैं उसमें कंडेंस मिल्क का यूज़ ज़रूर करती हूँ। जब कंडेंस मिल्क ख़त्म हो जाता है ना तो <laughs> मैं मार्केट से जाकर लेकर आती हूँ, वेट करती हूँ, तभी मैं ये केक बनाती हूँ। और ये जब मुझे बनाना था तो लिटरली मेरा जो है कंडेंस मिल्क ख़त्म हो गया था। तो फिर क्या था, मैंने हस्बैंड से मंगाया, मैं तो घर में इतनी ज़्यादा बिज़ी थी कि बाहर जा नहीं सकती थी, तो मैंने हस्बैंड से मंगाया और वो लगभग बारह साढ़े बारह बजे लेकर आए। उसके बाद मैंने इसकी आइसिंग की है।
काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका था, लेकिन बिना कंडेंस मिल्क के मैं वनीला केक नहीं बनाती, मतलब नहीं बनाती, क्योंकि जो एक बार आपने टेस्ट दे दिया अपने क्लाइंट को, हर बार आप कोशिश करें कि उसको मेंटेन रखें। तो ये छोटी सी टिप्स थी, तभी आपके पास कस्टमर वापस लौट के आते हैं। और जो ये कस्टमर है मेरी, एक मेरी फ्रेंड भी हैं, तो इनके ट्विंस दो लड़कियां हैं, तो उसके हिसाब से यहाँ पर डेकोरेशन दिखाऊंगी। एक दिन वो पहले ही आके मुझसे डील करके गई थी, टोटल कॉस्ट वगैरह मैंने सब कैलकुलेट करके उन्हें बता दिया था, उस हिसाब से मैं जो है मेरी डील हो गई थी। ये देखिए कितना ज़्यादा टॉल दिख रहा है ना ये ऊपर वाला केक, क्योंकि जो है मैंने लगभग तीन पाव के लगभग इस केक को ये किया है, स्पंज को बेक किया है। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका हो जाता है कि आपको जो है ना हाइट के हिसाब से इक्वली डिवाइड करना है। नहीं समझ में आ रहा है अगर, तो मैं जो है कभी लाइव पूरा करके दिखाऊंगी, लाइव या फिर वीडियो बना के आपको दिखाऊंगी ताकि आपको और ज़्यादा क्लियर हो सके। तो ये बड़ा वाला केक है तो मैं इसे थोड़ा सा कट कर दूंगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही थी, बस इसकी मेन डेकोरेशन आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए, ये जो है हमारा चॉकलेट केक है, स्पंज से ही आपको पता चल रहा होगा, ये आइडेंटिफाई करना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। तो बस यहाँ पर जो है मैं बोर्ड को क्लीन करनी हूँ क्योंकि इसमें थोड़े से चॉकलेट्स भी लगे हुए हैं, तो जब मैं क्लीन कर दूँगी और उसके बाद जो है इस पर आइसिंग करूँगी तो वो डिस्टर्ब नहीं होगी। और मुझे ये पूरा जो है वाइट कलर भी करना था, ऊपर और नीचे दोनों के टीयर्स, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई क्योंकि जब दो कलर में करना होता है ना तो उसमें भी दिक्कत नहीं होती है, लेकिन मतलब दूसरा वाला करना था, आगे मैं दिखाऊंगी, वो जो मैंने बनाया है वनीला वाला केक, उसको दो कलर में करना था। तो जब भी आपको इस तरीके से बड़े केक का ऑर्डर आता है तो आप क्या करें ना कि पाइपिंग बैग में अपनी क्रीम को भर लेंगे तो आपका जो है इक्वल क्रीम लगेगा। क्योंकि क्या होता है ना, जब हम इसको स्मज करते जाते हैं तो टॉप में जो है पतली लेयर लग जाती है और आपकी केक जो है बिल्कुल भी स्ट्रेट नहीं बनता है। और आप केक मेरा देखकर बताइएगा कि क्या मेरा केक स्ट्रेट है कि नहीं है, क्योंकि मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि केक जो है मेरा स्ट्रेट बने, क्योंकि अगर आपका केक स्ट्रेट नहीं है ना तो लुक बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने स्क्रैपर ले लिया है, ये मेरा फेवरेट स्क्रैपर है और इसे मैं अच्छे से स्क्रैप करूँगी और बिल्कुल सीधा रखिएगा अपने स्क्रैपर को, टेढ़ा करेंगे फिर वो टेढ़ा ही आपका केक बनेगा। तो ये देखिए जहाँ पे मुझे क्रीम कम लग रही थी मैंने फिर से वहाँ पर क्रीम लगाई और इसी तरीके से आपको जो है केक की आइसिंग करनी है, केक की फिनिशिंग करनी है। तो ये देखिए फिर से मैंने स्क्रैपर घुमाया और किस तरीके से जो है हमारा केक बिल्कुल स्ट्रेट बन के रेडी होगा। तो अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको कट करके आगे लेके चलूँगी ताकि आपको और ज़्यादा आगे की वीडियो दिखा सकूँ।
और ये देखिए, जब तक मैं इस ओ एच पी शीट से अपने केक को फिनिशिंग ना दूँ ना, मेरा तो मन ही नहीं मानता है, क्योंकि फिनिशिंग नहीं तो केक अच्छा नहीं। तो देखिए, जब भी आपको इस तरीके से केक के ऑर्डर्स आते हैं ना, घबराए बिल्कुल नहीं, बस आप पेशेंस के साथ अपने काम को करते रहें। और ये देखिए किस तरीके से जो है मैं अपने केक को स्ट्रेट पूरा बनाने की कोशिश कर रही हूँ और ये कितना स्ट्रेट बना है, नहीं बना है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप मेरी वीडियो से क्या सीखते हैं ये देखिए, पहले तो आपको मैं दिखा दूँ कि मैं शिफ्ट कैसे करती हूँ। मैं आपको स्पेशली जो है अपने केक को शिफ्ट करके इसलिए भी दिखाती हूँ कि जो बिगनर्स ये सोचते हैं कि शिफ्ट करना बहुत ही मुश्किल होता है, तो उनको मैं बता दूँ कि बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता है। और एक मैं आपको <laughs> यहाँ पर सीक्रेट बताऊँ, कभी भी जब आप को पता है कि आपको केक बोर्ड से आपके केक को उठाना है, ये देखिए कितना क्लीन निकला है हमारा केक बोर्ड, बिल्कुल भी टूटा नहीं है। मैं क्या करती हूँ, जब भी मुझे पता है कि अपने केक को उठा के केक बोर्ड से दूसरे केक के ऊपर शिफ्ट करना है, तो मैं नीचे वाली सोकिंग बहुत ज़्यादा नहीं करती हूँ। और ये देखिए जो डैमेज हल्का फुल्का हुआ है उसे मैं एकदम छोटा सा ओ एच पी शीट, ये पूरा एक मुझे सेट मिला था, मैंने एक सेट ख़रीदा था और उसमें छोटे बड़े कर्व काफ़ी सारे हैं उसमें, तो उसी से जो है मैं यहाँ पर क्लीन कर रही थी। बिल्कुल भी मुझे शार्प एजेस एकदम परफेक्ट फिनिशिंग चाहिए थी। तो वो जो मेरा चॉकलेट केक था उसे मैंने एक के ऊपर एक रख के फ्रिज में रख दिया सेट होने के लिए। और ये जो केक है अब इसकी भी फाइनलाइजिंग करके मैं रख दूँगी सेट होने के लिए। फाइनलाइजिंग करूँगी, लेकिन इसकी डेकोरेशन फिर मैं बाद में करूँगी। बीच में मैं बैठ गई थी फॉन्डेंट का वर्क करने के लिए। और जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि देखिए फॉन्डेंट का जो वर्क है, जब भी आपको लगता है कि बारिश के दिनों में आपका फॉन्डेंट ड्राई नहीं हो रहा है, तो आप माइक्रोवेव के कन्वेक्शन मोड में ऑन करके, जी हाँ, मैंने एक बार पहले भी अपने लाइव लाइव सेशन में बताया था ये चीज़, लगे तो आप वहाँ जाके सुन सकते हैं। माइक्रोवेव के कन्वेक्शन मोड में ऑन प्रीहीट करके आपको ऑफ कर देना है और उसके बाद आप अपने फॉन्डेंट को अंदर रखिए और छोड़ दीजिए। उसकी गर्माहट से जो है ना आपका फॉन्डेंट एकदम पत्थर जैसा हार्ड हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। यही चीज़ मैंने यहाँ पर अपने इस केक में आजमाई थी और काफ़ी अच्छा वर्क भी करता है। एक बार ट्राई करना मेरे कहने पर, सच में आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं होगी। और देखिए इस सीज़न में फॉन्डेंट चिपचिपा हो रहा है, नो डाउट, मेरा भी हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। बहुत सारे लोग टैलस पाउडर का भी यूज़ करते हैं, लेकिन मैं पर्सनली आपको एक बात बताती हूँ कि मैंने अभी तक टैलस पाउडर ख़रीदा ही नहीं है। मैं बहुत हुआ तो थोड़ा बहुत कॉर्नफ्लावर यूज़ कर लेती हूँ, या फिर जैसे मैंने ड्राई करने का तरीका बताया वैसे ड्राई करती हूँ। तो अब देखिए ये हमारा केक, अब ये दूसरे केक को शिफ्ट करने की बारी आ गई यहाँ पे। तो ये देखिए पहले तो आपको क्या करना है, केक बोर्ड पर से चारों तरफ से आपको स्क्रैप कर लेना है एकदम पतले। ये देखिए जो मेरा आप यहाँ पर आप देख रहे हैं ना स्क्रैपर, उससे मैंने यहाँ पैलेट नाइफ, उससे मैंने स्क्रैप कर लिया। उसके बाद धीरे से जो है मैंने अपने केक को उठा के शिफ्ट किया और पहले मैं देख रही हूँ कि ये चारों तरफ से बीच में है कि नहीं, और ये देखिए कितना नीट एंड क्लीन निकला है हमारा केक। और आपको पता है कभी भी आपने ये चीज़ ध्यान दिया होगा कि टॉप का जो केक होता है, केक पार्ट, वो थोड़ा सा चिपचिपा होता है। तो जब भी आपको पता है कि आपको केक को उठा के शिफ्ट करके दूसरे केक के ऊपर रखना है तो टॉप के पार्ट को नीचे मत रखिए। <laughs> एक बार मैंने गलती की थी, तब से मैंने सबक ले लिया। तो आप उसको क्या होता है ना, चिपचिपा होता है तो बोर्ड के ऊपर बहुत ज़्यादा चिपक जाता है और जब आप उसको रिमूव करते हैं तो बिल्कुल भी रिमूव नहीं होता है। तो ये जो काम है ना, अभी जो मैं यहाँ पर कर रही हूँ, ये काम मैंने सोचा था कि फॉन्डेंट लगाऊंगी, लेकिन मुझे फॉन्डेंट बनाने की मेरे में इतनी हिम्मत नहीं थी। मेरे पास ग्रीन कलर का फॉन्डेंट नहीं है। मैं हमेशा जो है कलर मिला के ही अपने फॉन्डेंट को बनाती हूँ। जेल कलर मिलाना होता है फॉन्डेंट में, आपको वाटर बेस्ड कलर नहीं मिलाना है। तो लेकिन इतनी ज़्यादा मैं टायर्ड हो चुकी थी और ये जो केक था, मुझे जब ऑर्डर मिला था, पहले तो मेरे कस्टमर ने कहा सात आठ बजे चाहिए, फिर उसके बाद मैसेज करके कहा कि सात बजे चाहिए और फिर अचानक से कॉल आया कि मुझे छः बजे चाहिए। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा हड़बड़ी हुई होगी। और दूसरा वाला केक भी उन्हें भी छः बजे चाहिए था, एक दिन पहले ही उन्होंने बता दिया था, लेकिन शाम हो गई थी इस और दूसरे वाले केक की भी डील करते करते। और ये वाला केक भी शायद रात के साढ़े नौ दस बजे ही मुझे फाइनल हुआ था। सोचिए इतने कम समय में केक को बना पाना कितना ज़्यादा टफ था मेरे लिए। लेकिन संडे को मुझे ये देना था तो मैंने रात के बारह बजे तक बहुत सारे काम जो है ना फॉन्डेंट के करके रख लिए थे, क्योंकि जो कैसल मुझे बनाना था काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट लग रहा था। मैंने दो चार वीडियो देखे और उनकी बेटी को, जो उनकी ट्विंस जो बेटियां हैं, उनको फॉन्डेंट बहुत पसंद है। तो ये मेरे लिए बड़ा ही मतलब फॉन्डेंट चाहिए, तो मैंने कहा कि चलो ठीक है फॉन्डेंट में लगा देती हूँ। और जो कैसल है ना, पेपर के काफ़ी अच्छे बनते हैं। तो मैंने देखा यूट्यूब पे वीडियोस, तो मैंने क्या किया कि लेकिन बेटे बच्चों को चाहिए था फॉन्डेंट, तो मैंने कहा नहीं, पेपर का बना के अंदर में बाहर से मैं फॉन्डेंट लगाऊंगी। तो ये देखिए मैं आप <laughs> मेरी यहाँ पर जो देख रहे हैं, जो विंडोज़ में बना रही हूँ, इसी से आपको अंदाज़ा लग रहा होगा कि मैं कितनी ज़्यादा टायर्ड हो चुकी थी। और मुझे ऐसा लगता है कि जब भी आप होम बेकर को ऑर्डर देते हैं ना, तो प्लीज़ इस तरीके के कस्टमाइज़ केक के ऑर्डर ना दो दिन पहले आप दे देंगे ना तो काफ़ी ईजी हो जाएगा। ये प्रिंट आउट्स भी मैंने उसी दिन मंगाए, सोचिए आज मुझे केक देना और आज ही मैंने मंगाया। और मतलब बहुत इसको पहले तो मैं सोच रही थी कि मुझे इस तरीके के बने बनाए प्रिंट आउट्स मिल जाए तो काफ़ी ईजी हो जाएगा, लेकिन मुझे मिले नहीं। तो एक और मेरा काम बढ़ गया उन सारे प्रिंट आउट्स को कट करके लगाने का।
तो ये भी एक बड़ा टास्क हो गया। तो इस तरीके से थोड़े-थोड़े करके मेरे काम काफ़ी बढ़ गए। और ये जो देख रहे हैं ना, मैंने फॉन्डेंट से सारी चीज़ें बनाई थी और वैसे ही ट्राई किया था जैसे मैंने अभी बताया, लेकिन पीछे मैंने यहाँ पर लगाया है चॉकलेट को मेल्ट करके। और इस तरीके से फॉन्डेंट कैसे मेल्ट करके, सॉरी चॉकलेट कैसे मेल्ट करके अपने फॉन्डेंट के पीछे लगाते हैं, मैंने कई बार अपनी वीडियोस में दिखाए हैं। अगर आपको फिर से देखना है तो प्लीज़ आप मेरे पहले की वीडियोस देखिएगा, Semifondent केक की आपको मिल जाएगा। और ये सारे जो टॉप यहाँ पर देख रहे हैं ना, बर्थडे गर्ल का नाम, वो भी मैंने फॉन्डेंट से ही लगाया था। ये देखिए हमारा केक जो है किस तरीके से पहला वाला कंप्लीट हो चुका है। और मैंने जो है जब मेरे कस्टमर ने ये कहा कि अब मुझे केक चाहिए, तब जाके मैंने ये सारी चीज़ें स्टिक की है फॉन्डेंट की, ताकि बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो। और जब क्लाइंट ने ये कहा कि मुझे थोड़ा दूर लेके जाना है केक, तो मुझे हल्का सा टेंशन आया। पहले तो मुझे लगा कि अपनी सोसाइटी में ही उनको केक कट करना है, अपने घर पे यहाँ पे, लेकिन जब उन्होंने ये कहा कि नहीं हमें लेके जाना है थोड़ा सा बाहर सोसाइटी के, तो फिर क्या था, मैंने जो है अंदर में एक टूथपिक इंसर्ट कर दिया था दोनों के बीच में, ताकि केक बिल्कुल भी शेक ना हो। तो ये देखिए हमारे केक का फाइनल लुक कैसा है, मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और अब चलते हैं दूसरे केक के ऊपर। तो पहले तो आपको मैं दिखा दूँ कि मैं पैक <laughs> कैसे करती हूँ। मुझे लगा कि शायद मैंने शूट नहीं किया है। आ, कुछ लोगों की क्वायरीज आ रही थी कि आप टॉल केक को कैसे पैक करते हैं, और जो थोड़े से टॉल केक होते हैं ना, वन टीयर वाले, सिंगल टीयर वाले ही, और बहुत थोड़े से टॉल होते हैं, तो उसकी भी पैकिंग मैं आपको लोग को दिखाने वाली हूँ। एक ही बॉक्स से वो बहुत अच्छे से पैक हो जाता है। मैंने शूट किया है, आपको मैं दिखाऊंगी। तो ये देखिए किस तरीके से मेरी पैकिंग यहाँ पर चल रही है। केक डैमेज भी नहीं होना चाहिए, मैं पूरा चेक कर रही हूँ कि ये टच तो नहीं हो रहा है। और आपको पता है संडे का दिन था, मैंने पूरा हेड बाथ वगैरह किया था और बिल्कुल भी बालों को खोलने का मौका तक मुझे नहीं मिला था। ये देखिए किस तरीके से मैं चेक कर रही हूँ कि मेरा जो केक है कहीं से भी टच ना हो, और शायद जो है ना ये एक तरफ से टच हो रहा था। और जो केक बनाता है और उसका केक उसी के हाथों डैमेज हो जाए तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा पेनफुल होता है। मेरे लिए तो काफ़ी पेनफुल होता है। और जब मैंने ये जो कैसल वाला केक है ना, जब मैंने उस पर सेट करने का सोचा कैसल, तो वो सेट ही नहीं हो रहा था, स्पेस थोड़ा सा कम था। मीन्स मुझे लगता है थोड़ा सा मैंने, मुझे तीन से चार इंच का गैप रखना था दोनों टीयर्स के बीच में, पर वो हो नहीं पाया। तो मैंने जो है थोड़ा बहुत सेट किया कैसल को और बाकी उन्हें पैक करके दे दिया कि आप वहाँ जाके सेट कर लीजिएगा, क्योंकि घर ले जाते टाइम पे अगर वो गिर गया तो ये देखिए किस तरीके से मैंने सेट किया था। और आगे जो है मैंने उनको दे दिया था सेट करने के लिए। तो ये देखिए किस तरीके से उन्होंने सेट किया है, काफ़ी अच्छा लगा मुझे। और ये फाइनल केक का लुक है। तो ऐसे ही नई नई वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Bye bye, take care.